परसेंट का अर्थ होता है प्रति सौ पर होने वाली गणना। परसेंट का अर्थ होता है प्रत्येक सौ पर होने वाली गणना। बस परसेंट इसमें आपको क्या है, कोई भी चीज़ होना वो उसे आपको हंड्रेड परसेंट माननी है, ठीक है। और एक इसका नियम होता है एक समान स्तर पर आकर तुलना करना। क्या? एक समान स्तर पर आकर तुलना करना। जैसे आप, आपने सुना होगा कोई व्यक्ति कहता है कि अठहत्तर परसेंट दूध बेचा, कि अठहत्तर परसेंट दूध बेचा, इसका मतलब क्या है, बाईस परसेंट शेष है। इसके दो अर्थ निकलते हैं। ये क्या है, सूचनाओं का एक समूह है। जैसे क्या है, सेवेंटी एट परसेंट दूध बेचा, इसका अर्थ क्या है, टोटल अपने आप में क्या है, ये हंड्रेड परसेंट है, इसमें से कितना बेचा, अठहत्तर, ठीक है, और इसमें शेष क्या बचा, बाईस। ऐसे ही हम हर एक चीज़ को हंड्रेड परसेंट मान लेंगे। उसमें से जैसे आपने ये हंड्रेड परसेंट माना इसको दूध को, उसका कितना बचा, अठहत्तर परसेंट, किसका, हंड्रेड का, हंड्रेड का अठहत्तर परसेंट कितना हुआ, अठहत्तर, अठहत्तर बिका, शेष कितना बचा, बाईस, और इनका अंतर कितना है, छप्पन है। तो इसी प्रकार आप और भी कई चीज़ें ज्ञात कर सकते हैं। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्या है क्वेश्चन, किसी संख्या का पंद्रह परसेंट तीन सौ पचहत्तर है, संख्या ज्ञात कीजिए। इसको आप वैसे ऐसे भी कर सकते हैं कि माना संख्या x है, फिर x का पंद्रह परसेंट निकालोगे, उससे थोड़ा और टाइम लगेगा, लेकिन इसमें आपको हम बताएंगे ये तीन सौ पचहत्तर क्या है, ये है नंबरिकल वैल्यू, यानी क्या है नंबरिकल वैल्यू। हमने मानी वो संख्या क्या है, हंड्रेड परसेंट, क्या है, hundred percent, hundred percent, hundred percent का पंद्रह परसेंट कितना है, तीन सौ पचहत्तर है, यानी पंद्रह परसेंट किसके बराबर है, तीन सौ पचहत्तर के बराबर, यानी तीन सौ पचहत्तर पंद्रह परसेंट के बराबर है। ये क्या है, तीन सौ पचहत्तर बटे पंद्रह। यही होता है एक समान स्तर पर आकर तुलना करना। तीन सौ पचहत्तर क्या है, तीन सौ पचहत्तर है जो पंद्रह परसेंट, मतलब संख्या का पंद्रह परसेंट है तीन सौ पचहत्तर। यही तो हमको सोचना है, बस यही आप सोचना सीख गए तो आप बहुत ही जल्दी इन सवालों को हल कर लोगे। तीन सौ पचहत्तर यानी पंद्रह क्या है, पंद्रह परसेंट है तीन सौ पचहत्तर, यानी तीन सौ पचहत्तर पंद्रह परसेंट है किसी संख्या का। ये क्या है, तीन सौ पचहत्तर बटे पंद्रह, यानी एक समान स्तर पर आकर तुलना करना। ऊपर हमेशा क्या आती है, नंबरिकल वैल्यू, यानी जो क्वेश्चन में दिया होता है नंबरिकल वैल्यू वो आती है ऊपर, परसेंट आता है नीचे। फिर ये क्या भिन्न बन गई, अब भिन्न को परसेंट में बदलने के लिए हम क्या करेंगे, सौ का गुणा करेंगे, पंद्रह पंद्रह इंटू सौ, पंद्रह से काट पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह दूनी तीस, कितने बचे, सात बचे, पंद्रह पन पचहत्तर, पच्चीस गुणा सौ यानी पच्चीस सौ। वो संख्या क्या हुई, पच्चीस सौ हुई। बस आपको इतना, आप जब आप सीख जाओगे ना तब आप सिर्फ इतना हल करोगे। आपको ज़्यादा संख्या को एक्स नहीं मानना है, आपको संख्या को हमेशा हंड्रेड परसेंट ही मानना है, हंड्रेड परसेंट ही मानना है। ये आपका बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा।
अब हम अगला सवाल करने वाले हैं। जैसे क्या है, किसी संख्या के चौंतीस परसेंट व उसी संख्या के सत्ताईस परसेंट का अंतर कितना है? तीन दशम तेरह दशमलव तीन है। संख्या ज्ञात कीजिए, संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। तो माना संख्या क्या है? हंड्रेड है। माना संख्या हंड्रेड है, हंड्रेड। इस संख्या का चौंतीस परसेंट, संख्या का चौंतीस परसेंट यानी संख्या का, संख्या यानी क्या मानी हमने? हंड्रेड मानी है। हंड्रेड का चौंतीस परसेंट चौंतीस होगा। हंड्रेड का सत्ताईस परसेंट कितना होगा? सत्ताईस ही होगा। इसका अंतर कितना है? सत्ताईस, यानी कि इनका अंतर कितना है? चौंतीस और सत्ताईस का अंतर है सात। जबकि क्वेश्चन में अंतर कितना बोला है? क्वेश्चन में अंतर बोला है तेरह दशमलव तीन। कितना बोला है? तेरह दशमलव तीन बोला है। अब क्या क्वेश्चन का अंतर और अपना अंतर, ये क्या है? तेरह दशमलव तीन क्या है? प्रश्न का अंतर है, और सात क्या है? अपना अंतर है। तो ये क्या है? आपस में बराबर है। यही होता है एक समान स्तर पर आकर तुलना करना। बस आपको एक ही ट्रिक से, यानी क्या एक समान स्तर पर आकर तुलना करना से हम पूरा परसेंट वाला चैप्टर निपटा देते हैं। एक और इसमें एक और ट्रिक लगेगी, सिर्फ दो ट्रिक से पूरा परसेंट वाला चैप्टर आपका हो जाएगा। तेरह दशमलव तीन बटा सात, तेरह दशमलव तीन क्या है? प्रश्न का अंतर है। सात किसका है? सात अपना अंतर, जो अपना अंतर होता है वो नीचे आता है और जो प्रश्न का अंतर होता है वो ऊपर आता है। तेरह दशमलव तीन बटे सात, तो हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ कितनी हुई? ये ऐसी जगह होती है जिस चीज़ को रख देते हैं उसका मान हमें प्राप्त कर जाता है। हमें क्या चाहिए? संख्या चाहिए। तो संख्या क्या है? सौ। सौ का गुणा करेंगे तो संख्या क्या आ जाएगी? संख्या आ जाएगी, ठीक है। दशमलव हटाया, नीचे जीरो, जीरो से जीरो काटा, सात एकम सात, कितना बचा? छः बचा, तिरसठ हो गया, सात नाम तिरसठ, यानी संख्या क्या हो गई? एक सौ नब्बे। यही आंसर है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या का चौबीस परसेंट उन्नीस दशमलव दो है, उस संख्या का पैंसठ परसेंट कितना होगा? किसी संख्या का यानी वही क्या अपन ने संख्या मानी हंड्रेड, हंड्रेड का चौबीस परसेंट यानी ये उन्नीस दशमलव दो है वो चौबीस परसेंट के बराबर है, उन्नीस दशमलव दो बटे चौबीस। ये क्या एक समान स्तर पर आकर तुलना करना, तो क्या उस संख्या का पैंसठ परसेंट, हम यहाँ पर सौ का गुणा भी कर सकते थे, लेकिन सौ का गुणा करते तो क्या होती, संख्या मानी हमने सौ, संख्या को खुद हमने सौ माना है तो हमें वो संख्या प्राप्त हो जाती, लेकिन हम वो अब वो प्रश्न में हमसे संख्या नहीं पूछ रहा है, अब वो पूछ रहा है उस संख्या का पैंसठ परसेंट कितना है, तो हम इससे में इस पर क्या करेंगे, डायरेक्ट पैंसठ का गुणा करेंगे, ठीक है। आपको दो स्टेप में सवाल हल ना करना पड़े इसलिए आप डायरेक्ट पैंसठ से गुणा करोगे। दशमलव हटाया, नीचे जीरो, ठीक है, चौबीस एकम चौबीस, दस बचा, चौबीस अट्ठा होता है एक सौ बानवे, ठीक है, इस इनका आपस में गुणा किया, पैंसठ गुणा आठ, आठ पन पैंतालीस, अड़पन चालीस, अड़पन चालीस चार कैरी, आठ छः अड़तालीस और चार बावन, बावन बटा दस, जीरो से जीरो काटा, क्या हो गया बावन, यानी उस संख्या का पैंसठ परसेंट कितना आ गया बावन, ठीक है। तो इस प्रकार आप एक ही स्टेप में इस सवाल को हल कर सकती हैं, क्योंकि competitive exam में सवाल तो हर कोई हल कर लेता है, लेकिन क्या समय की दिक्कत आती है। एक कक्षा में क्या है, एक कक्षा में सत्तर परसेंट लड़की हैं, यदि कक्षा में लड़कियों की संख्या कितनी है चौरासी है, तो संख्या बताओ कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। तो क्या है कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी हैं। माना क्या है कुल विद्यार्थी कितनी हंड्रेड है। मैंने आपको माना, आपको बताया है कोई भी चीज़ के बारे में पूछे उसको मान लेना हंड्रेड, यानी क्या पूछ रहा है कुल विद्यार्थी। एक कक्षा में क्या होते हैं लड़का प्लस लड़कियां होती हैं, ठीक है, कुल विद्यार्थी। तो क्या माना कुल विद्यार्थी कितने हंड्रेड है, उनमें से क्या है सत्तर परसेंट लड़के हैं, यानी सौ का सत्तर परसेंट सत्तर ही आता है, ठीक है, सौ का सत्तर परसेंट सत्तर आएगा। सत्तर परसेंट क्या है बॉयज़ हैं, तो क्या तीस गर्ल्स होंगी, यानी सौ में से सत्तर घटाया क्या तीस गर्ल्स बची, यानी कि गर्ल्स कितनी होंगी तीस होंगी। अब ये चौरासी क्या है इसके बारे में सोचना है आपको, ये चौरासी क्या है इसके बारे में सोचना है। यदि कक्षा में लड़कियों की संख्या चौरासी है, ये क्या है लड़कियों की संख्या है लड़कों की, ये है लड़कियों की संख्या, तो लड़कियों की संख्या है तो हम क्या करें एक समान स्तर पर, एक समान स्तर यानी लड़की है तो लड़की के बटे में लड़कियों की संख्या का ही भाग देंगे, ठीक है। लड़की क्या है चौरासी है, लड़कियां हैं चौरासी, और वैसे अपन ने माना है ये क्या है प्रश्न में दिया है चौरासी, अपन ने क्या माना तीस गर्ल्स हैं, तो तीस का भाग देंगे। तो क्या कह रहा है कुल विद्यार्थी कितनी है, कुल विद्यार्थी कितनी माने सौ। यह एक ऐसी जगह होती है जहाँ जिसका हम मान रख देते हैं उसका मान हमें प्राप्त हो जाता है। जीरो से जीरो काटा, तीन से चौरासी काटा, अट्ठाईस बार दो सौ अस्सी, तो टोटल कितनी आ गई दो सौ अस्सी आ गए कुल बॉयज़, ठीक है। तो आप ये करोगे, ये नहीं करोगे आपकी चौरासी अब इसके बराबर रख दो सत्तर परसेंट के बराबर, वो नहीं होंगे क्योंकि ये बॉयज़ हैं, ये क्या है गर्ल्स है, ये एक समान स्तर पर नहीं है, एक समान स्तर पर नहीं है, यानी ये क्या है गर्ल्स की संख्या है गर्ल्स की, तो हम गर्ल्स ही नीचे रखेंगे, ठीक है।